ज़ीनत अमान का जन्म 19 नवंबर 1951 को मुंबई में हुआ था। उनके पिता अमानुल्लाह खान एक मशहूर लेखक थे, जिन्होंने मुगल आजम और पाकीज़ा जैसी ऐतिहासिक फिल्मों के डायलॉग्स लिखे थे। जीनत की मां एक जर्मन महिला थीं। जीनत की शिक्षा मुंबई के सेंट जेवियर स्कूल और फिर लॉस एंजल्स, कैलिफोर्निया में हुई थी, जहां उन्होंने लॉस एंजल्स सिटी कॉलेज से स्नातक की डिग्री प्राप्त की। अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद ज़ीनत अमान ने मॉडलिंग की दुनिया में कदम रखा। उन्होंने 1970 में MissAsiaPacific का खिताब जीता, जो किसी भारतीय महिला द्वारा जीता गया पहला खिताब था। इस खिताब ने उन्हें बॉलीवुड में प्रवेश करने का मार्ग प्रशस्त किया। ज़ीनत अमान ने अपने करियर की शुरुआत 1971 में फिल्म हलचल से की, लेकिन उन्हें असली पहचान मिली उसी साल रिलीज हुई फिल्म HareRamaHareKrishna से, जिसमें उन्होंने देव आनंद के साथ काम किया। फिल्म में उनके किरदार जसबीर जैनी ने उन्हें रातों रात सुपरस्टार बना दिया। दम मारो दम गाने में उनकी अदाकारी आज भी लोगों के दिलों में बसी है। ज़ीनत अमान की प्रमुख फिल्मों में शामिल हैं SatyamShivamSundaram. इस फिल्म में जीनत ने रूपा का किरदार निभाया, जो अपने चेहरे पर जलने के निशान के बावजूद आत्मविश्वासी और खूबसूरत थी। उनके इस किरदार को काफी सराहा गया। डॉन इस फिल्म में उन्होंने रोमा का किरदार निभाया, जो अपने भाई की मौत का बदला लेने के लिए डॉन के खिलाफ जाती है। उनके इस किरदार ने उन्हें और भी लोकप्रिय बना दिया। कुर्बानी इस एक्शन फिल्म में उनके ग्लैमरस लुक और अदाकारी ने दर्शकों का दिल जीत लिया। फिल्म का गाना लैला ओ लैला आज भी हिट है। धर्मात्मा इस फिल्म में उन्होंने रेशमा का किरदार निभाया, जो एक मजबूत और आत्मनिर्भर महिला थी। अजनबी इस फिल्म में जीनत ने सुषमा का किरदार निभाया, जो एक अमीर और स्वतंत्र महिला थी। उनकी अदाकारी ने इस किरदार को यादगार बना दिया। ज़ीनत अमान को उनकी बोल्ड और बेबाक अदाकारी के लिए जाना जाता था। 1970 और 1980 के दशक में उन्होंने अपनी फिल्मों में ग्लैमरस और आत्मविश्वासी किरदार निभाए, जिन्होंने बॉलीवुड की हीरोइन की पारंपरिक छवि को बदल दिया। वे अपने समय की सबसे फैशनेबल और ट्रेंडसेटर अभिनेत्रियों में से एक थीं। ज़ीनत अमान ने अपने करियर में कई पुरस्कार जीते, जिनमें फिल्म फेयर अवार्ड्स भी शामिल हैं। उन्होंने 1985 में मजहर खान से शादी की, लेकिन यह शादी सफल नहीं रही।